नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
संसद की सुरक्षा में सेंध के मामले में कांग्रेस नेता और सांसद राहुल गांधी की प्रतिक्रिया सामने आई है। उन्होंने केंद्र की मोदी सरकार की नीतियों पर सवाल उठाए हैं। राहुल ने कहा कि सुरक्षा में चूक हुई है। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि इस देश में बेरोजगारी बड़ा मुद्दा है। उन्होंने कहा कि पीएम मोदी की नीतियों के कारण देश के युवाओं को रोजगार नहीं मिल रहा है। इस घटना के पीछे का कारण बेरोजगारी और महंगाई है। वहीं कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि गृह मंत्री सदन में बयान देना नहीं चाहते। वो मीडिया में इस मामले पर बयान दे रहे हैं, लेकिन सदन को सुचारू रूप से चलाने के लिए सदन में नहीं बोलते हैं। साथ ही कहा कि वो कांग्रेस का नाम लेकर वोट मांगते हैं, नेहरू जी और गांधी जी को निशाना बनाकर वोट मांगते हैं। वहीं समाजवादी पार्टी के प्रमुख अखिलेश यादव ने भी कहा था कि नौजवानों के परिवार से जब मीडिया ने बात की तो उन्होंने बताया कि ये सभी युवा बेरोजगारी से दुखी थे, इसलिए वो सदन में कूद गए। नौकरी नहीं मिल रही थी तो गूंगी बहरी सरकार को जगाने के लिए वो लोग सदन में कूद गए थे। इससे पहले कांग्रेस महासचिव जयराम रमेश ने भाजपा सरकार पर वास्तविक मुद्दों से ध्यान भटकाने की कोशिश करने का आरोप लगाया और आश्चर्य जताया था कि गृह मंत्री सदन में बयान देने को तैयार क्यों नहीं है। उन्होंने ये भी कहा कि इसमें मैसूर के भाजपा सांसद की भूमिका थी, जिन्होंने घुसपैठियों को विजिटर पास उपलब्ध कराए थे।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।